दोस्तो अपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दबादें कि हम लाते रते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी केवाल आपके लिए कम लागत में कोई बिजनेस सुरू करने का सोच रहें तो आप बीजो की टेप यानि सेलो टेप का बिजनेस कर सकते हैं सेलो टेप की डिमांड पर नज़र डाली जाये तो इसकी मंग बजार में काफी अच्छी खासी है Seller Tape का कैसी वस्तूर है जिसका इस्तमाल लगभूर हर घर, दुकान और आफिस में किया जाता है इसलिए अगर Seller Tape बनाने का बिजनेस कोई खोलता है तो उसे इसमें अच्छा खासा फाइदा हो सकता है Seller Tape का उपयोग हर इंडस्टिव में किया जता है चाहे वो प्रिंटिंग और पैकेजिंग अडस्टिव हो या फिर फार्मा चाहे वो food industry हो या फिर पूरियर services या फिर हम ऐसा कह सकते हैं कि हर industry के द्वारा इंटेप का use किया जाता है उनके products की packaging के लिए इसके साथी साथ seller tape का use gift के समान को pack करने फूलों के गुल दस्ते को चिपकाने साधी बिवा और जहंदिंग पे भी किया जाता है आपको दुले की गाड़ी सजानी हो या दुलहन के लिए मंड़ या फिर अलग-अलग जगा जालब लगाने ये सारे काम आप seller tape के बिना नहीं कर सकते हैं इसके अलावा बिजली के तारों पे भी इसका उपियों काफी मात्रा में किया जता है तो चलिए दोस्तो हम देखते हैं कि हम कैसे अपना seller tape का बिजनेस शुरू कर सकते हैं उसके लिए कौन-कौन से raw materials और machine की ज़रूत होगी raw materials और machine कहां से खरीच सकते हैं कैसे seller tape को त्यार कर सकते हैं और total कितनी लागत आईगी तो वीडियो देखते रहें इस business की सुबात अपने घर से किरायक और छोटे से कमरे के साथ भी कर सकते हैं वैसे आप चाहें तो इन machine को घर की बिजली पे भी चला सकते हैं और साथी साथ इस business के लिए 2-3 लोगों की भी ज़रूत होगी जिनके ज़िए आप BOPP टेप को तियार कर मार्केट में बेच का हैं दोस्तों अगर BOPP टेप industry की बात करें तो ये industry काफी बड़ी है BOPP टेप manufacture करने के लिए main जो machine आती है उसे BOPP tape coating machine कहते हैं और इसका main जो raw materials होता है वो होता है transparent BOPP जो अलग-अलग micron जैसे 10 micron, 12 micron, 15 micron इत्यादी में flexible packaging company द्वारा manufacture के जाता है और वही BOPP tape का roll बनाने के लिए BOPP tape coating machine द्वारा BOPP में adhesive coating की जाती है इसका मतलब gum की एक layer चड़ाई जाती है जिससे की BOPP एक side से gum वाला हो जाता है और फिर त्यार BOPP के roll को अलग-अलग company दो पास order की इसाब से बेज़ दिया जाता है लेकिन हम इनी company द्वारा त्यार BOPP tape के roll को खरीद अपने order की इसाब से काट market में सेल कर अच्छा मुनाफा कमा सकते है और हमें अपने business के लिए ये raw materials बजार में 110 रुपीज पर kg से 150 रुपीज पर kg के इसाब से मिल जाएगा आप ये materials अलग-अलग type में खरीच सकते हैं जैसे की transparent, brown, red, इस्तियादी ये BOPP का rolls अलग-अलग size में आपको बजार में मिल जाएगा जैसे 26, 24, 43, 43 के इत्यादी दोस्तों हम ये raw materials kg के इंसाफ से खरीच सकते हैं और हमें बेचना मीटर के इंसाफ से होता है और नर्मली बजार में बिखने वाली एक BOPP के टेप में 50-65 मीटर के आसपस टेप होता है और वहीं बजार में जो टेप बिखती है वो 10 या 12 माइकरोन की होती है यानि हमें ज्यादा GSM वाले BOPP टेप खरीदने की भी ज़रत नहीं वैसे में आपको बता दो कि ठिकने जितनी ज़्यादा होगी टेप की उसका प्राइस भी उतना ही ज़्यादा होगा Core Cutting Machine के ज़री हम Paper Core के बड़े साइज को अपने टेप के साइज में काट लेते हैं जैसे 1 इंच, 2 इंच या 15 इंच हमें बस इस मसीन के साफ में Paper Core को लगा देना होता है और साइज सेट कर देना होता है और मसीन में कटर लगे होते हैं जिनके जरीए ये मसीन पेपर कोर के बड़े साइज से छोटे छोटे कोर काट देती है और इस मसीन के जरीए हम 50 mm से 13 mm के साइज में पेपर कोर को काट सकते हैं और ये पेपर कॉर आपको बजार में 25 से 30 रुपीज पर केजी के हिसाब से मिल जाएगा, जिसे आप अपनी जोरोत के हिसाब से खरीद सकते हैं, और वहीं दोस्तो मीनी B.O.P. टेप कटिंग मसीन के दौरा पहले काटे हुए कóm कुउर के साप में लगा देना होता है, और उसके दुसरे चोर के बी-ो-P. टेप के जंबے रोल को लगा दे, फिर ये मसीन आपके साइज में B.O.P. टेप को तियार कर दिए है, इस machine में बने पैनल में आप meter भी set कर सकते हैं कि हमें कितने meter का tape त्यार करना है और meter पूरा होते ही machine जुग जाती है और आप त्यार tape निकाल दुबारा से four set कर सकते हैं दोस्तों इस machine को आप बड़ी असानी से operate कर सकते हैं और इसमें ज़रा problem भी नहीं आठी है दोस्तों इन दोनों machine के अलावा आपको अपने बिजनेस के लिए paper core और कुछ packaging materials की ज़रत होगी जिससे आप अपनी ज़रत की इंसाफ़े order कर सकते हैं paper core order करते हैं यह ध्यान ज़रत है कि आपको paper core के निचले सिरी में अपने company का नाम भी print करवाना है या फिर आप जो packaging box use करेंगे उस पर भी आपको अपनी company का नाम print करवाना है जिससे कि आपकी company का परचार को दोखुद हो जाएगा दोस्तों paper core का standard size 1000 mm याने 1 meter का होता है और यह आपको 8 mm, 10 mm या फिर 12 mm thickness में मिल जाएगा आपके machine में soft का जो size हो, उस size के इसाब से paper core को order कर सकते हैं और वही आपको एक box में कितना tape का road देना है उस इसाब से corrupted box का भी order कर सकते हैं परती साथ आप 2-3 लोगों को रोजगार भी दे पाएगे दोस्तों आप चहां से machine खरी देंगे आपको training भी वहीं से मिल जाएगी और उनके ज़री इस business की और भी ज़्यादा जनकारी आपको मिल जाएगी दोस्तों आपको इस business को शुरू करने में कोई दिक्तत आती है आपको कोई information चाहिए तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं और हम उसको तुरंत reply करेंगे दोस्तों आपको अपने duty tape manufacturing के साथ साथ इसकी marketing के भी जियान देने की जगत है इसके लिए आप किसी tape बंजे को hire कर सकते हैं जो अलग-अलग जगवों के जैसे इस्टेशनरी साथ, स्कूल, hardware साथ, offices, courier agencies, furniture साथ, decoration करने वाले साथ इत्यादी जगवों में घुंदूम के आपके त्यार tape की quality का परचार करें और उनसे order लेने ही कोसिस करें दोस्तों हमें इस बिजनस में नॉर्माली 20 से 25 पर 30 सब का profit margin मिलता है इसलिए हमारे सेल जितनी पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए इससे हमारे चैनल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएंगे उसकी सूचना आपको दोस्तों इस वीडियो में इतना है करता हूं कि अपनी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना ना पूलिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहीं बिजनेस आइडियेस पूंचे सबसे पहले आपके प्लीजिए